नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो पे आज हम लगाएंगे ग्राफ वाले प्रश्नों को। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, प्रश्न संख्या इक्यासी से लेकर पचासी तक, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए, नीचे दिए गए दंड आलेख का अध्ययन करके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक विश्वविद्यालय में दिए गए पाँच वर्षों की अवधि में तीन अलग-अलग विषयों को चुनने वाले विद्यार्थियों की संख्या हजारों में दी गई है। यानी आप देख लीजिए, यहाँ पर पहले आप अच्छे से ग्राफ को देख लीजिए। यहाँ पर जो संख्या दी गई है ये हजारों में दी गई है। ये वर्ष है दो हज़ार पाँच, दो हज़ार छः, दो हज़ार सात, दो हज़ार आठ और नौ। यहाँ पर संख्या बताई गई है पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह, इस तरीके से लिखा हुआ है। पहला वाला जो आपको ग्राफ बताएगा वो हिंदी को बता रहा है, दूसरा वाला जो काला है वो अंग्रेजी को, और तीसरा वाला आपका गणित का। इतना आप बात समझ गए होंगे अच्छे से। अब ध्यानपूर्वक दोस्तों कंसंट्रेट रखिए, ध्यानपूर्वक क्वेश्चन पढ़िए, समझिए, आपको समझ में आएगा। पहले ही देख के मत घबरा जाया करिए कि ग्राफ है हम कैसे लगाएं, समझ में नहीं आ रहा। धैर्य रखिए, सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, लिखा हुआ है सन दो हज़ार नौ में, क्या लिखा हुआ है, सन दो हज़ार नौ में, ठीक है। सन दो हज़ार नौ में दिए गए तीनों विषयों को चुनने वाले कुल विद्यार्थियों में से अड़तीस परसेंट लड़कियां थीं। इसी वर्ष गणित चुनने वाले लड़के कितने थे? अब देखो जो दो हज़ार नौ की बात हो रही है, दो हज़ार नौ में चलो ये तो हम पता कर लेंगे कि टोटल हमारे पास हिंदी, अंग्रेजी और गणित जितने विषय को सिलेक्ट कर रहे हैं वो कितने टोटल स्टूडेंट है, ये हम पता कर लेंगे, क्योंकि यहाँ से देखिए सब पता चल रहा है। हिंदी की बात करेंगे तो आपका बीस हज़ार होगा, अंग्रेजी की बात करेंगे तो भी बीस हज़ार होगा, और अगर हम गणित की बात करते हैं तो ये आपका पाँच, यानी बीस बीस चालीस और पाँच कितना होता है पैंतालीस, पैंतालीस हज़ार आ गया। पैंतालीस हज़ार का हम अड़तीस परसेंट भी निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अड़तीस परसेंट अगर लड़कियां हैं तो बाकी क्या रहे होंगे, लड़के रहे होंगे। इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पर जो संख्या आएगी वो किसकी आ गई, लड़कियों की आ गई। ये संख्या हम निकाल लेंगे, अड़तीस परसेंट लड़कियाँ हैं, यानी टोटल में से हमें पता चल गई इतनी लड़कियाँ हैं, बाकी जो बच्चे होंगे लड़के होंगे। लेकिन हम ये नहीं कह सकते ना इसी वर्ष गणित में चुनने वाले लड़के कितने, हम ये बता सकते हैं टोटल तीनों विषयों में से चुनने वाले लड़कों की संख्या कितनी है, लेकिन हम स्पेशली गणित के लिए नहीं बता सकते हैं। तो इसका जो ऑप्शन जाएगा निर्धारित नहीं किया जा सकता है, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि टोटल तीनों विषयों में लड़कों की संख्या पता चलेगी, स्पेशली एक विषय का पता नहीं कर पाएंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उम्मीद है यह बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं। पहले आप इसके ऑप्शन नोट कर लीजिए, क्वेश्चन बड़े होते हैं ग्राफ के, तो फिर समझने में आपको आसानी हो जाएगी। वर्ष दो हज़ार सात में विश्वविद्यालय में विद्यार्थियों की संख्या चार लाख पचपन हज़ार तीस हो तो दिए गए तीनों विषयों को चुनने वाले विद्यार्थियों की कुल संख्या कुल विद्यार्थियों का लगभग कितने प्रतिशत थी? ऑप्शन लिख लीजिए उन्नीस परसेंट, नौ परसेंट, बारह परसेंट और पाँच परसेंट। ठीक है ना। अब हम आप ऑप्शन को बंद कर देते हैं, ऑप्शन आपने नोट कर लिया होगा। अब यहाँ पर इसको हम लगाते हैं अच्छे से। सन 2007 की बात हो रही है तो 2007 तो आपका ये वाला है। बोला है विश्वविद्यालय में विद्यार्थियों की जो संख्या है इतनी है, चलो ठीक है, अच्छी बात है। और आगे लिखा हुआ तीनों विषयों को चुनने वाले विद्यार्थियों की कुल संख्या। अब देखो तीनों विषयों में पहले निकाल लो, ये आप कहेंगे पंद्रह है, ये भी पंद्रह है, ये भी पंद्रह है, है ना, और ये वाला आपका दस है, तो पंद्रह पंद्रह तीस होता है, दस चालीस, यानी हजारों में संख्या है तो चालीस हज़ार हो गया। तो टोटल हमें तो पता ही है ना, टोटल हमें पता है कितना है, देखो चालीस हज़ार आएगा, आप ये कर लेंगे। टोटल हमें पता है चार लाख पचपन हज़ार तीस लिखा हुआ, यही परसेंटेज पूछा गया, आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जीरो से जीरो काट लीजिए। अब इसको पूरा कैलकुलेशन करेंगे, काफ़ी टाइम फील होगा। अब आपको जल्दी से कैसे करना है, देखो ये चार हज़ार लिखा हुआ है ना, ये कितना लिखा हुआ है, आप कहेंगे पैंतालीस हज़ार पाँच सौ तीन लिखा हुआ है। हम ये मान लेते हैं कि चार हज़ार का अगर हम ग्यारह गुना कर दें तो ग्यारह चौको चवालीस होता है कि नहीं होता है, होता है ना। तो ये ग्यारह गुना लगभग हम मान लेते हैं। जब ग्यारह गुना हो गया है तो ग्यारह का भाग सौ में देंगे तो ग्यारह नहीं निन्यानवे होता है, यानी नाइन पॉइंट लगभग नौ परसेंट के समथिंग आना चाहिए। तो आप ऑप्शन देख लीजिए कहाँ पे लिखा हुआ है, बिल्कुल लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर बी। तो आपको पूरा डिवाइड नहीं करना है, हो सकता है एट पॉइंट समथिंग कुछ आए, लगभग नौ के आसपास आएगा, तो यही वाला आप ऑप्शन को टिक कर दीजिएगा, आपका आंसर सही निकल आएगा। पूरा कैलकुलेशन करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। उम्मीद है बात आपको समझ में आ गई होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर देखते हैं तिरासी। पहले आप ऑप्शन को पढ़ लीजिए, नोट कर लीजिए अच्छे से। वर्ष 2006, 2007 तथा 2009 में कुल मिलाकर हिंदी तथा गणित चुनने वाले विद्यार्थियों की संख्या कितनी थी? अब देखो किसकी पूछा है, पहले तो आप ये ध्यान रखिए, पूछा किसका गया, हिंदी और गणित। आप कहेंगे हिंदी वाला स्टार्टिंग वाला है जो तीन ग्राफ बने हैं ना, ये एक दो तीन, तो 2006 ये वाला है, 2007 और 2009। तो पहले आप बात, पहले हम बात करते हैं हिंदी की और गणित, दोनों चुनना है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर हिंदी में देखिए, यहाँ पे हिंदी वाला ये, ये वाला है ना हिंदी, तो पाँच है तो पाँच लिख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, पाँच लिख लेंगे। और हिंदी के बाद गणित भी चुनना है 2006 में, तो गणित आप कहेंगे गणित तो लास्ट वाला है, तो 2006 में गणित थोड़ा छोटा कर लेते हैं क्योंकि ग्राफ बहुत ऊपर तक जा रहा था। वैसे अब यहाँ तक तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए, है ना, यहाँ तक अब दिख रहा होगा अच्छे से। चलो अब दिख रहा होगा तो देखो यही तक है लास्ट तक, ठीक है, लास्ट में पैंतीस है। चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो 2006 की बात कर रहे थे, यहाँ पर पाँच इसका आया, लास्ट वाला पैंतीस है ना, देखो ये लास्ट में पैंतीस सबसे ऊपर जा रहा है, तो पैंतीस और पाँच कितना होगा, आप कहेंगे चालीस होगा, हमने भी कहा चालीस होगा, कोई दिक्कत नहीं है। 2007 की बात करते हैं, 2007 में तो ये पंद्रह हज़ार है, ये भी पंद्रह है, पंद्रह पंद्रह तीस होता है। अब हम बात करते हैं 2009 की, तो 2009 में देखिए आपका ये कितना है, बीस हज़ार है, और गणित आपका लास्ट वाला है, ये तो आपका पाँच है, तो बीस और पाँच कितना होता है, आप कहेंगे पच्चीस हज़ार होता है, ठीक है ना। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चालीस तीस सत्तर, सत्तर पच्चीस होता है पंचानवे, आगे तीन जीरो हम और बढ़ा देंगे क्योंकि संख्या हजारों में दी गई थी, तो ऑप्शन तो कहीं लिखा ही नहीं है, तो कोई बात थोड़ा है, ऑप्शन नंबर डी मार देंगे, इनमें से कोई नहीं, बस हो गया। मतलब देख रहे हैं ना आपको दोस्तों, ग्राफ के क्वेश्चंस बस समझ लेना है, लैंग्वेज समझ लिए ना तो आपका सवाल गलत हो ही नहीं सकता है। यहाँ पर देखो पूछा गया है वर्ष 2005 तथा 2008 में कुल मिलाकर हिंदी तथा गणित चुनने वाले, अब देखो इसको ऐसा करो, कुल मिलाकर गणित चुनने वाले, यहाँ पर इसको काट लो, नहीं आंसर आपका मैच नहीं करेगा, ठीक है ना, आंसर नहीं मैच करेगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग, क्योंकि थोड़ा सा मिस्टेक है। आप करो, वर्ष 2005 तथा 2008 में कुल मिलाकर गणित चुनने वाले विद्यार्थियों की संख्या कितनी थी। चलिए अब लगाते हैं, आंसर नहीं मैच करेगा, गलत है, मान लो ऑप्शन गलत होंगे या तो क्वेश्चन हमने क्वेश्चन ही गलत का इतना काट दिया, आंसर मैच कर जाएगा। चलो गणित की बात करते हैं, 2005 में गणित तो कहूँ गणित तो ये वाला है 15 है, 2008 की बात है तो गणित ये वाला है। आपने कहा 30 और 15 जोड़ दीजिए तो हमने कहा 45 होगा, सीधी सी बात है, 45 आया। अब यहाँ पर कुल संख्या मिलाकर ना तो टोटल में परसेंटेज कैसे निकालते हैं, टोटल तीनों को निकालेंगे, यानी 2005 में टोटल तीनों में कितना है और 2008 में कितना है, तीनों को निकाल लेते हैं जोड़ के। यहाँ पर 5 हो रहा है और ये कहाँ तक पहुँच रहा था, 35 तक पहुँच रहा था, 35 तक पहुँच रहा था, पैंतीस पाँच चालीस और चालीस और ये 15 यानी 55 आएगा, प्लस लास्ट 35 तक है अगर आप याद रखिएगा, 30 के बाद आखिरी वाला 35 नंबर तक है। चलो यहाँ पर 55 आ जाएगा तीनों को जोड़ने पे। 2008 की हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए ये पच्चीस, ये 25 है, ये 30 30 60, 60 और 25 कितना होता है आपका 85 होता है, इंटू हंड्रेड परसेंटेज निकालना है। अब ये आपका आएगा 45 और यहाँ पर पाँच पाँच दस, आठ पाँच तेरह यानी एक सौ चालीस बटे सौ आ गया। जीरो से जीरो आप कहेंगे काट दीजिए और काट लीजिए, कुछ कट रहा है नहीं कट रहा है। चलो यहाँ पर चार सौ पचास, चार सौ पचास में चौदह से भाग कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा ताम झाम के चक्कर में नहीं पड़ते हैं। यानी यहाँ पर हम भाग कर देते हैं चार सौ पचास में ऐसे भाग कर लेते हैं। चौदह तरीका कितना होता है, बयालीस होता है, पाँच में दो घटाएंगे तीन और चौदह दूनी अट्ठाईस, लगभग जाएगा, तो इसका जो आंसर जाएगा कितना आएगा, बत्तीस परसेंट लगभग हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको लगाना था, उम्मीद है ये बात आप समझ गए होंगे। इसका जो राइट आंसर होगा 84 नंबर का बत्तीस पॉइंट समथिंग जाएगा ना, तो इसको ऑप्शन कौन से टिक कर देंगे, बत्तीस परसेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर पचासी, और जूम कर दें। चलो ऑप्शन नोट कर लीजिए, ग्यारह अनुपाते पाँच, बारह अनुपाते सात, ग्यारह अनुपाते सात, बारह अनुपाते पाँच, ये आपके ऑप्शन है। ऑप्शन नोट कर लिया होगा। चलो अब थोड़ा क्वेश्चन छोटा करते हैं, फिर हम इसको लगाने की कोशिश करते हैं। दो हज़ार छः, देखो पैंतीस तक हाईएस्ट है, चलो अब सही है। अब देखो लिखा हुआ है 2006 2008 में मिलाकर अंग्रेजी चुनने वाले विद्यार्थियों की संख्या, 2005 2009, ये नौ लिखा हुआ है, ठीक है ना, 2005 2009 में मिलाकर हिंदी चुनने वाले विद्यार्थियों की संख्या के बीच अनुपात पूछा है। बहुत ही सिंपल है, पहले 2006 में पहुंचेंगे, 2008 में, इसमें से किसको देखना है, अंग्रेजी वाले को चुनना है, चुन लीजिए अंग्रेजी वाला। अच्छा बीच में छिपा बैठा है, बड़ी देर बाद अंग्रेजी का नंबर आया, अभी तो हिंदी गणित की बात हो रही थी। चलो कोई बात नहीं, इसका भी नाम आना चाहिए कि वो उसका फिर देने का मतलब ही क्या है। 2006 में हम बात कर लेते हैं ना, तो आप कहेंगे अंग्रेजी तो 25 है, ये वाला हमने भी कहा 25 से 2008 में, 2008 में कहाँ है 8, कहाँ ये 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 है 30, 30 25 कितना होता है, तो आप कहेंगे 30 25 कितना होता है, 55 होता है, 30 25 55 होता है, ठीक है। वर्ष 2005 और 2009, 9 है लास्ट वाला, याद रखिएगा। तो 5 9 में बात हो रही है हिंदी यानी ऊपर वाला, सबसे पहले वाला, तो 2005 में हिंदी की बात करेंगे तो 5, और 2009 में, 2009 में हिंदी की बात करेंगे तो 20, 20 और 5 कितना होता है 25। देखते रहिएगा दोस्तों, कहीं कैलकुलेशन हो तो बता दीजिएगा, हम भी इंसान हैं, गलतियां हो जाती हैं। ये आ रहा है ग्यारह अनुपात पाँच, ये ऑप्शन भी दिया था ना, दिया था क्या ऑप्शन, हम ऑप्शन ही भूल गए। अरे बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है ना। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी। इस तरीके से दोस्तों आपका एक जो ग्राफ है पाँच नंबर आपके पक्के हो गए। अब अगला ग्राफ आता है छियासी नंबर से लेकर नब्बे के बीच में, इसमें भी आपको पाँच ही प्रश्न सॉल्व करने हैं। ध्यान से पढ़िए, नीचे दिए गए दंड आलेख का अध्ययन करके दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पांच विभिन्न संस्थानों के तीन विभिन्न संकायों में छात्रों की संख्या दी गई है। चलो यहाँ पर देखो तीन है, तीन इसमें भी बने, तीन उसमें भी बने थे, कोई नई बात नहीं है। देखो यहाँ पर आपको समझना है, पहला वाला जो बना है ना ये, ये कैसा है, ये कम काला है यानी एमबीए है, बिल्कुल सफ़ेद वाला एमसीए है, और जो बिल्कुल है काला है वो कौन सा है, एलएलएम है, एलएलएम है, ठीक है, कोर्स है, सब अलग अलग है, एमबीए एमसीए एलएलएम। चलो ये संस्थान है, ए है, बी है, सी है, डी है, ई, पांच संस्थान दी गई हैं।
ये संख्या है छात्रों की। चलो छात्रों की संख्या पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ, साढ़े चार सौ लिखा हुआ है। हमें इन सब चक्करों में नहीं पढ़ना है, हम सीधे क्वेश्चन पे पढ़ते हैं। क्वेश्चन पूछा क्या गया है, पहले क्वेश्चन आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ऑप्शन को नोट कर लीजिए। संस्थान डी में एमसीए के छात्रों की संख्या उस संस्थान के सभी संकायों में पढ़ रहे छात्रों की कुल संख्या का कितने प्रतिशत है, दशमलव के दो अंक तक निकाल के दिखाइए। हमने कहा चलो कोई दिक्कत नहीं है, पहले एमसीए में पहुंचते हैं। एमसीए कौन सा था? अच्छा पई दूसरे नंबर वाला है। देखो अब आपके ऑप्शन नोट कर लीजिए, अड़तीस दशमलव आठ पाँच, चालीस दशमलव चार आठ, सैंतीस दशमलव दो एक, छत्तीस दशमलव तीन छः। ऑप्शन नोट कर लिया होगा, उम्मीद है। अब हम थोड़ा सा क्वेश्चन को अच्छा सा मतलब थोड़ा सा मतलब जूम करना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखो एमसीए दूसरे नंबर पे है ना, यानी इसकी हम बात कर रहे हैं। तो संस्थान डी वाले में पहुँचो, बीच वाला है ना एमसीए वाला, यानी ये वाला, ये कितना है? चार सौ है। कितना है? चार सौ है। तो डी में चार सौ है, कोई दिक्कत नहीं। उसी संस्थान के सभी, अच्छा सभी बोल दिया है तो सभी का मतलब सबको लेना पड़ेगा। अच्छा ये चार सौ है, ऊपर चार सौ पचास है, ऊपर सबसे चार सौ पचास है, ये बीच वाला कितना होगा? बीच वाला, ये बीच वाला गड़बड़ कर रहे हैं क्या? उसको निकालने की ज़रूरत ही नहीं थी। उस संस्थान के सभी, अच्छा ठीक है, सभी पूछा है ना, तो देखो हाँ सभी, ये तो हमने निकाला, ये तो चार सौ था, ये ऊपर वाला, ये वाला, ये ये कितना आया? ये ऊपर चार सौ पचास है, ध्यान रखिएगा चार सौ, चार सौ पचास है, यानी बीच में कितना आया होगा? चार सौ पच्चीस आया होगा। कितना आया होगा? चार सौ पच्चीस आया होगा। अब बीच में चार सौ था ही, अभी निकाले ही हो, कोई दिक्कत नहीं है एमसीए का। अब बचा एलएलएम, यानी एलएलएम कहाँ? ये वाला है, तो ये वाला देखो कहाँ पे जा रहा है, ऐसे आ रहा है, ऐसे यहाँ तक, और ये आ रहा है कितना? दो सौ पचास में। कितना आ रहा है? दो सौ पचास। ये सबको जोड़ के टोटल रखना पड़ेगा तभी तो निकलेगा ना। तो यहाँ पर जोड़ लीजिए कितना आएगा, इनको जोड़ लीजिए, आपका कितना आएगा, यहाँ पर पाँच आएगा और पाँच दो सात, पाँच दो सात आएगा और चार दो छः, छः, एक हज़ार पचहत्तर आएगा लगभग, ठीक है ना। इतना ये चेक कर लीजिएगा। चार सौ बटे एक सौ पचहत्तर आया, परसेंटेज में पूछा गया, सौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, पाँच दूनी दस, पाँच जीरो जीरो, पाँच दूनी दस, और यहाँ पर पाँच एकम पाँच, पचम पच्चीस, पाँच चौको बीस, पाँच चौको बीस, पाँच त्रिका पंद्रह, ठीक है ना, सही है, देख लीजिए, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, पचम पच्चीस, पाँच चौको बीस और पाँच त्रिका पंद्रह, सही है, गलत नहीं है। चलो अब इसमें ऐसा करते हैं, दशमलव के दो अंक तक निकालना है तो ये आ जाएगा तैंतालीस भागे सोलह सौ, कितना आएगा? तैंतालीस भागे सोलह सौ, भाग कर लेते हैं। तो ये कितनी बार जाएगा? चार तो सोलह, चार त्रिका बारह, चार चौको तीन बार जाएगा, है ना? तीन त्रिका नौ, तीन चौको बारह, ऐसे भाग कर लीजिएगा। दस में नौ गया एक, पाँच में दो गया तीन, यहाँ पर जीरो आएगा। फिर चार सत्ते अट्ठाईस, सात त्रिक इक्कीस, सात चौको अट्ठाईस, यानी ये लगभग सैंतीस दशमलव में कुछ जा रहा है। सैंतीस दशमलव में कुछ आएगा इसका आंसर। सैंतीस दशमलव कहाँ था? ये वाला है। तो यानी इसका जो राइट आंसर होगा हमारा कौन सा नंबर हो जाएगा? सैंतीस दशमलव जा रहा था, यानी सैंतीस दशमलव कहाँ पे था हमारा, कौन सा नंबर था ये, कहाँ पे हम पहुँच गए? छियासी नंबर था ये वाला। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? सी नंबर हो जाएगा, सैंतीस दशमलव दो एक परसेंट। उम्मीद है बात आप समझ गए होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तासी पे। चलिए यहाँ पर देखते हैं, पूछा गया संस्थान ई में एमसीए के छात्रों की संख्या सभी संस्थानों के एमसीए के कुल छात्रों की संख्या का लगभग कितने प्रतिशत है। अब देखो पहले हम बात करते हैं संस्थान ई में, ऑप्शन आप नोट कर लीजिए, बयालीस परसेंट, छब्बीस परसेंट, अड़तीस परसेंट, बारह परसेंट। अब थोड़ा क्वेश्चन को हम हल्का सा छोटा करेंगे तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर संस्थान ई की बात हो रही है तो संस्थान ई में हम पहुँच गए, ये वाला ई है। एमसीए के छात्रों की संख्या, एमसीए यानी बीच वाला है, एमसीए के छात्रों की संख्या, एमसीए के छात्रों की संख्या आपकी कहाँ पर है? ये बीच वाला है ना, ये वाला, यानी यहाँ पर एमसीए के छात्रों की संख्या ये वाला बता रहा है, ये वाला कितनी होगी? 425 है। कितनी है? 425। 400 और 450 के बीच में है ना, तो इसका मतलब इसके बीच में कितना रहा होगा? 425 रहा होगा। आगे लिखा हुआ है सभी संस्थानों के, सभी बोला है, यानी अब जितने भी संस्थान बचे हुए हैं, ठीक है ना, उनके कुल छात्रों की संख्या निकालनी है टोटल। तो निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो पहले इसका निकाल लेते हैं, ये वाला 325 आएगा, कितना आएगा? 325 आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे वाले संस्थान की हम बात कर लेते हैं एमसीए का, तो आप कहेंगे कितना है? 350 है, 350 लिख लेंगे इस तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसकी हम बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारा इस तरीके से जा रहा है, तो यहाँ पर कितना आएगा आपका? 125 आएगा। कितना आएगा? 125, ठीक है ना, प्लस। अब ये बताओ डी वाले में कितना है? डी वाले में आप कहेंगे 400 है, डी वाले में कितना? 400। सभी बोला है ना, तो अब ई वाले को भी काउंट करेंगे। अब ऐसा मत करिएगा कि ई वाले को छोड़ देंगे, सभी बोला है, इसका मतलब पहले तो ई वाला तो निकाले ही हैं, और फिर सभी, ये कहता शेष, शेष अगर कहता तब इसको छोड़ देते, इसको एक बार फिर से जोड़ना पड़ेगा। तो इसका कितना आया था? 400, कितना था? 25 था ना, फिर से जोड़ेंगे हम 425। अब ये हो गया सभी संस्थानों के एमसीए के जितने भी छात्र थे, ठीक है ना, ये बात आपको समझ में आ गई। सबको जोड़ लीजिएगा तो ये कितना आएगा, ऊपर 425 रहेगा, इसको जोड़ लीजिए पाँच पाँच दस, पाँच त्रिका पंद्रह, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, जोड़ लीजिएगा, दो दो चार, चार पाँच चार नौ दो ग्यारह और ग्यारह कितना बारह और तीन चार तीन सात नौ सोलह, सोलह सौ पच्चीस आएगा। आप जोड़ लीजिएगा, सोलह सौ पच्चीस आएगा और यही परसेंटेज में पूछा गया है। अब आप इसको निकाल लीजिएगा, आपका आंसर निकाल आएगा, ठीक है ना। चलिए साल में कर लेते हैं, पाँच दूनी दस जीरो, पाँच त्रिका पंद्रह, यहाँ पर बचेगा एक, पाँच दूनी दस पचम पच्चीस, फिर काट लीजिएगा पाँच छः का तीस, पचम पच्चीस, पाँच छः को बीस, ठीक है ना। फिर काट लीजिएगा पाँच एकम पाँच, पाँच त्रिका पंद्रह, यहाँ पर आएगा पाँच अट्ठे चालीस, पचम पच्चीस, ठीक है ना। अब यहाँ पर भाग कर लीजिएगा, चार पंचे बीस और यहाँ पर कितना आएगा चार पंचे बीस, चार अट्ठे अट्ठा, चार अट्ठे कितना होता है बत्तीस, बत्तीस दो चौंतीस, और यहाँ पर भाग देना तेरह से, तेरह दूनी छब्बीस, चौदह में छः घटाएंगे आठ और तेरह सत्ते तिरछंग अठहत्तर, छब्बीस दशमलव में कुछ आंसर जाएगा, छब्बीस दशमलव में आंसर कुछ जाएगा, तो छब्बीस परसेंट को आप टिक कर दीजिएगा, आपका यही आंसर सही हो जाएगा, ठीक है ना। उम्मीद है ये बात आप समझ गए होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगले पे बढ़ते हैं। बस आपको क्वेश्चन की अगर लैंग्वेज समझ गए तो फिर आपका सवाल कोई गलत नहीं कर सकता है। ऑप्शन को पहले नोट कर लीजिए। संस्थान सी तथा ई में कुल एलएलएम के छात्रों की संख्या का संस्थान ए तथा बी में कुल एमबीए के छात्रों की संख्या से क्रमशः कितना अनुपात है, ठीक है ना। अनुपात पूछ लिया गया है, अनुपात वाले सवाल आ गए हैं। चलो ऑप्शन नोट कर लीजिए, दो अनुपाते पाँच, सात अनुपाते छः, दो अनुपाते एक, तेरह अनुपाते उनतीस, ठीक है ना। ऑप्शन नोट कर लिया होगा, उम्मीद है। अब हम इसको थोड़ा सा ऑप्शन को बंद कर देंगे, तभी आपका सवाल अच्छे से लग पाएगा। चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं पहले संस्थान सी तथा ई में कुल एलएलएम। संस्थान सी आपका ये है, संस्थान ई यहाँ पर है, एलएलएम कौन सा है, लास्ट वाला है। चलिए इसका भी नंबर आ गया। लास्ट में देखिए यहाँ पर लास्ट में कौन सा आ रहा है, ये तो हमारा पचास सौ के बीच में कितना आता है, पचहत्तर आता है, है ना, बिल्कुल सही बात है, पचहत्तर आएगा। तो हमने भी कहा लिख लो पचहत्तर, पचहत्तर लिख लेते हैं, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, प्लस, ठीक है ना। चलो देखते रहिएगा ध्यान से। अब यहाँ पर हम बात करते हैं ई की, तो ई वाले में कहाँ पे है एल एम, लास्ट वाला है, तो ये लास्ट में तो ढाई सौ है, ढाई सौ है, इस तरीके से जोड़ लिया, दो सौ पचास है, आपको समझ में आ रहा होगा ये चीज़। और यहीं पे अनुपात पूछा है ना, इसको बटे में कर लेते हैं। और ए और बी यही तो पूछा है ना, संस्थान ए बी में M B A, M B A का पूछा गया है, संस्थान ए ये वाला है और ये M B A, M B A का ऊपर वाला है। अच्छा एम बी ए सबसे पहले नंबर पे है ना, तो यहाँ पर देखो एम बी ए कितना होगा, दो सौ पचास और तीन सौ के बीच में कितना आएगा, तो आप कहेंगे दो सौ पचहत्तर होगा। हमने भी कहा दो सौ पचहत्तर है, कोई इसमें नई बात नहीं है, सभी को दिख रहा है दो सौ पचहत्तर है। और बी में हम बात करते हैं एम बी ए का, तो आप कहेंगे चार सौ पचास है, कितना है, चार सौ पचास है। अब आपको दोस्तों को जोड़ लेना है, आपका रेशियो निकल आएगा, बाकी कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं थी। जोड़ लेंगे तो ऊपर आएगा तीन सौ पच्चीस और नीचे वाला जोड़ेंगे तो आपका आएगा सात सौ पच्चीस। इनको काट लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच छः का तीस, पचोम पच्चीस, पाँच एकम पाँच, दो बचेगा पाँच चौको बीस, पचोम पच्चीस, पाँच एकम पाँच, पाँच त्रिका पंद्रह, पाँच दूनी दस, पाँच नौ पैंतालीस, तेरह बटे उनतीस यानी तेरह अनुपाते उनतीस। तेरह अनुपाते उनतीस था कि नहीं था? हमें लग रहा है कहीं गड़बड़ तो नहीं कर दी है। अरे है, बिल्कुल है, बिल्कुल सही है, आ गया है ऑप्शन नंबर, बिल्कुल आ गया, तेरह अनुपाते उनतीस होगा, राइट आंसर है। इस तरीके से आप भी लगाएंगे, आपका भी आंसर सही आएगा। घबराना नहीं है, देख के डरना भी नहीं है, हौसलों के साथ लगाएंगे, अच्छे समझ में आपका आएगा। नवासी नंबर देखिए, सभी संस्थानों में एमबीए के छात्रों की संख्या कुल कितनी है? अच्छा भैया, सभी संस्थानों में पूछ लिए हैं, बहुत बड़ा, बहुत कुछ पूछ लिए हैं। सभी संस्थानों में एमबीए के छात्रों की संख्या कुल कितनी थी, तो निकाल लेते हैं। देखो पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले ऑप्शन को नोट कर, ऑप्शन अठारह सौ है, सत्रह सौ पच्चीस है, अठारह सौ पचहत्तर है, इनमें से कोई नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम बात करते हैं सभी संस्थानों में एमबीए। एमबीए सबसे ऊपर वाला है, एमबीए आपका सबसे क्या है, ऊपर वाला है, तो कोई दिक्कत की बात इसमें नहीं है। चलो एमबीए सबसे पहले वाला नंबर पे आता है आपका, और कुल संख्या पूछ ली गई है, तो एमबीए के इसका आप जोड़ लीजिए, सबको जोड़ लीजिए, आपका निकल आएगा। नवासी नंबर जोड़ लीजिएगा, जोड़ दें, चलो जोड़ देते हैं। अच्छा एमबीए का यहाँ पर कितना है, दो सौ पचहत्तर, पहले कितना आएगा, दो सौ पचहत्तर आएगा संस्थान ए में, सही है ना। इसके बाद कितना आएगा, इसके बाद आपका साढ़े चार सौ दिख रहा है साफ साफ। इसके बाद अगले नंबर पे तीसरे वाले में कितना आएगा, आप कहेंगे ढाई सौ है, तो हमने भी कहा ढाई सौ है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर ढाई सौ आएगा। फिर अगले स्टेप पे आप बात करेंगे तो अगले स्टेप में आपका कितना होगा, सही है, देख लीजिए, कोई दिक्कत हो तो आप बता सकते हैं। फिर अगला आपका आएगा चार सौ पच्चीस, चार सौ पच्चीस है। फिर अगले स्टेप पे आपका आएगा तीन सौ, कितना है तीन सौ। सबको जोड़ लीजिए, कितना आएगा जीरो जीरो जीरो, और यहाँ पर आएगा अगला पाँच दो सात, पाँच बारह, और यहाँ पर सात पाँच बारह पाँच सत्रह दो उन्नीस, सही है, देख लीजिए दो सौ पचहत्तर साढ़े चार सौ, और आपका दो सौ पचास चार सौ पच्चीस तीन सौ, सही तो लिखा हुआ है। इसको जोड़ लीजिए आप पहले से अच्छे से, पाँच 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 दस सही तो है, और यहाँ पर सात पाँच बारह पाँच सत्रह दो उन्नीस बीस, बीस आएगा, चार दो छः दो आठ चार बारह तीन पंद्रह सत, ये सत्रह सौ आ रहा है जोड़ने पे, आप भी जोड़ लीजिएगा, सत्रह सौ आ गया, ऑप्शन है नहीं, कोई बात नहीं है, इनमें से कोई नहीं वाला किस लिए दिया गया है, इसी को टिक कर देंगे। इसका आंसर वैसे सत्रह सौ आएगा फ्रेंड्स, ठीक है ना, ऑप्शन नहीं दिया गया है तो इनमें से कोई नहीं के साथ जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, और यहाँ पे ये लग रहा है लास्ट प्रश्न है। चलिए लास्ट प्रश्न है, रेशियो का आ गया है। सभी संस्थानों में एमबीए, एमसीए तथा एलएलएम के छात्रों की संख्या में क्रमशः क्या अनुपात है? बहुत ही सिंपल सवाल है, अनुपात पूछा गया है, <coughs> कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले एमबीए को तभी निकाले ही थे, कितना आया था, सत्रह सौ आया था कि नहीं आया था?
एमबीए का हमने निकाल लिया है, अब आप एमसीए का निकाल लीजिए। तो एमसीए का निकाल लीजिए, एमसीए कहाँ पर, एमसीए बीच वाला है, तो एमसीए बीच वाला है तो आप इसको जोड़ लीजिए। तो एमसीए का निकालेंगे बीच वाला तो कितना आएगा, देखो एमसीए का निकाल लेते हैं, ठीक है ना। एमसीए कितना है, एमसीए का एक बार निकाले थे क्या, शायद नहीं निकाले, चलो कोई बात नहीं है, फटाक से निकाल लेते हैं तेज़ी से। तो एमसीए यहाँ पर कितना आएगा आपका, 375 आएगा, यहाँ पे लिख देते हैं 375 आएगा। एमसीए यानी बीच वाला है, यानी यहाँ पर आपका सॉरी 325 आएगा। कितना आएगा, 325 आएगा। या आप ऐसा करिएगा दोस्तों, एक सवाल आपको घर के लिए भी दे देते हैं, आप इसको ऐसा करिएगा, जो एमसीए है ना ये बीच वाले, इनका ये टोटल निकाल लीजिएगा जितना आए। एक तो हमने जोड़ दिया है, इधर एमसीए वाला जोड़िएगा टोटल, इधर एलएलएम का निकालिएगा लास्ट वाले का, है ना। सबको जोड़ के फिर काटा पीटी करिएगा, कोई ना कोई ऑप्शन मैच करेगा। तो दोस्तों इसको हम आपको कमेंट में आपको आंसर छोड़ देना है, कौन से इसका आंसर सही होगा, ठीक है ना। ये आपके लिए होमवर्क में है, सब हम ही करवा रहे हैं, कुछ आप लोग भी करिए, है ना। चलिए इसका जवाब आप सभी लोग कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।